जाहिन दूस्तों मिरना मैं अतुल और स्वागत आपका अपनी यूटीब चैनल अतुल टेक बजाब में दोस्तों आज के एक ही वीडियो में मैं आपको Realme UI के अपकमिंग फीचर्स के बारे में बताने वारा हूँ Realme UI 1.0, 1.1 और 2.0 के बारे में साथी साथ ColorOS 7.1 और ColorOS 8 के फीचर्स के बारे में भी हम इसी वीडियो में जानेंगे तो दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले अगर से अपनी चैनल के सब्सक्राइब नहीं गया तो प्लीज सिकलेजेगा साथी साथ All Notification के बड़न को भी टैप कर दीजेगा ताकि जब भी मैं कोई ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपके पस तुरन से पहुच जाए दोस्तो वैसे तो मैं इसके रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियो पहले भी बना चुका हूँ लेकिन जब भी अप्डेट आते रहते फीचर्स मुझे पतर चलते रहते हैं तो मैं उसके रिगार्डिंग फिर से वीडियो बना देता हूँ और यहां पे आप उसे भूल गए हो और हो सकता है कि आपके भूलने के बाद कभी आपको उसका नोटिफिकेशन ना मिले तो जो डेंड रिमाइंडर आपको रिमाइड करता रहगा कि यहां पे आपने इस एप में इस features में यहाँ पे D&D लगा के रखा वैसे इस वाले option के through आप सारे mobile में भी D&D लगा के रख सकते हो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो iPhone वगर में आपको schedule D&D का option देखने को मिलता है तो यहाँ पे आपको सारे mobile के लिए schedule D&D का option देखने को मिल जाएगा तो यह काफी useful features है और यह in future clearme UI 1.1 में आपको देखने को मिलने वाला है अगला feature है professionally adjust the size and position of one-handed mode तो आपको one-handed mode तो अभी use करने मिल जाता है आप कर सकते हो easily पट इसकी जो position है आप left और right ही कर सकते हो और इसका size जो है एक ही maintenance size है by default size यहाँ पर provide कर जाता है but in future आप इसके size को increase या decrease कर सकते हो और साथ में साथ आप इसकी position को भी change कर सकते हो तो यह वाला update भी 1.1 में आपको देखने को मिलने वाला है चलिए बात कर लेते हैं अगले features के बारे में तो यह है turn off the flashlight via power button याने अगर आप flashlight on करते हो आपको पता ही होगा कैसे on करते हो software के through तो इससे off को software के through यहाँ पर बंद करना पता है तो अब जो है hardware याने power button के through भी आप इससे off कर पाओगे on तो आपको software के through ही करना पड़ेगा बड़ जब off को option है वो अप power button के through easily कर पाओगे अगला feature है दोस्तों countdown reminder before shutdown low battery state means यहाँ पे अगर आपके mobile की battery बहुत ही जादा down हो गई है तो यहाँ पे countdown reminder आएका जैसे कि आपने बहुत से mobile में देखा था मेरे पस Lenovo का mobile था उसमें यह वाला feature था battery drain होने के बाद जब mobile बंद होने लगता था तो यहाँ पे countdown reminder आता था और यह बताता था कि भाई बहुत जल्दी आपका जो mobile बंद होने वाला है तो यह वाला जो feature है in future realme UI 1.1 में आपको देखने को मिलने वाला है अगला feature है दोस्तो calendar planner for desktop यहाँ पे अगर आपने system यूज क्योंगा desktop तो आपको पता होगा कि desktop में एक calendar आता है उसमें आप यहाँ पे planning कर सकते हैं अपने application अगरे की अपने plan की या फिर अपने work की तो यह वाला जो feature है desktop mode वाला यह आपको realme UI में आपको देखने को मिलेका mobile के अंदर ही बहुत से mobile में यह वाला feature available है और realme UI में भी आपको यह वाला feature अप देखने को मिलने वाला है इसके लावा दोस्तो UI Max Video Stabilization का option भी आपको देखने को मिलने वाला यह feature realme 6,6 pro के साथ इंट्रीज कराया जाने वाला था April मेने में अपडेट आने वाला था लेकिन नहीं आया तो यहाँ पे May मेने में आपको अपडेट देखने को मिलने वाला है बहुत से और mobile को भी update देखने को मिलने वाला है Night Escape 3.0 का support भी बहुत सारे mobile को देखने को मिलने वाला है तो यह वाला अपडेट भी बहुत जल्दी आपके पास आने वाला है 3.0 वाला अगर विचर है दूस्तों क्रोमा बुष्ट फर फ्रंट कैमरा यहां पर अगर अगर आपके पस रियल्मी वान होगा तो आपने देखा होगा सूपर वुवीड मोट था फ्रंट और रेर दोनों कैमरे के लिए तो काफी अच्छी फोटो ले लाता था फ्रंट कैमरे में अभी यहां पर क्रोमा बुष्ट का ओप्शण दिया गया है उसको relatively नहीं है बट इन future फ्रंट में भी आपको क्रोमा बुष्ट का oftion देखने को मिलने वाला है और बहुत जल्दी इस वीचर आने तो वहाँ पे sharing का कोई भी option available नहीं है आपको उस image को private से हटा के public करना पड़ता है और फिर जाके search करके उस image को share करना पड़ता है तो अभी जो है realme UI में ये option आपको देखने को मिलने वाला है कि जो private safe में ही आपको sharing का option देखने को मिल जाएगा और वहाँ से easily आप photos को share कर तो ये feature realme 1 में provide किया गया था WhatsApp में beauty mode का feature था बट कुछ कारण यहां से ये feature जो हटा दिया गया था और अभी आपको बता दू recently realme x50 pro में एक update आया है चाइना के अंदर जिसमें यहां पे WhatsApp में beauty calling का support फिर से मिलने लगा है तो इन feature जो realme UI है उसमें upgrade होने के बाद यहां पे feature जरू से मिलेगा चलिए बात करते हैं और वी features के बारे में इसके recording पहले भी मैं वीडियो बना चुका हूँ hypertext का feature आपको देखने को मिलने वाला है इसके through आप किसी भी image को click कर सकते हो आपको camera section में ही एक option मिल जाएगा hypertext का और जैसी आप image को capture करते हो यह जो image है editable text में convert हो यहां पे यार आप जो भी बोलोगे record करो के उसको भी आप पर text में convert कर सकते हो तो दो option आपको देखने को मिलने वाले हैं picture से आप editable text में convert कर सकते हो या फिर आप जो बोल रहे हो record कर रहे हो उसे भी आप editable text में convert कर सकते हो अगला feature है दोस्तो game bearish का और इस features में आपको आएंगे यहां पे आपको textable है यहां पे आप directly text कर सकते हो यहां पे आपको option मिल जाएगा floating window का support मिल जाएगा फिलाल तो अभी भी मिल रहा है पट यहां पे आपको gaming bearish का support है इसमें आप non-stable जो है gaming अपनी कर सकते हो means यहां पे आपको कोई भी disturbance नहीं होने वाला है अगला gaming का experience काफी जदा है smooth होने वाला gaming section पे काफी जदा ध्यान दिया गया है उन लोगों के लिए उन users के लिए जो gaming जादा करते हैं तो यहां पे अभी आपको यह वाला version देखने को नहीं मिलता है तो hyper boost 3.0 के support से आपको यह वाला function देखने को मिल लाला है इससे आपका use मैं आप बता दू hyper boost के recording बहुत brief में मैंने वीडियो बनाया है बाकि सारी एप को freeze कर देता है यह वाला function आपने यह वाला feature यूज नहीं किया होगा कभी भी यहां पर मैं आपको बता दो जो भी call आपके पास आएगी अगर आप उस person की language नहीं जानते हो जैसे Chinese person का call आपके पास आता है तो simultaneously आप उससे बात कर रहे होंगे और जो उसकी recording है call translation हो जाएगा आपका Chinese language का English language है हिंदी म आप जिस में चाहते हो मैं इस एक टाइप से Google translator की तरह ये काम करता है पर यहां पर आपको manually translate करना पड़ता है पर यहां पर आप देखोगे कि simultaneously आप दोनु ही बात कर रहे होंगे और दोनु ही की बाते जो है translate होके एक दूसरे को मिलती रहेगी तो communication के लिए बहुत ज़्या आपको easily recognize करा देगा कि भई आप किस परसन से कौन से language में आप बात कर रहे हो तो यही सारे features दोस्तों भर भर के जो features आने वाले हैं Realme UI 1.1, 2.0, ColorOS 7.1, ColorOS 8 इन future आपको देखने को मिलने वाले हैं और भी अगर कोई functions या फिर features आते हैं तो मैं आपको update कराता रहूंग और Realme के regarding कोई भी question आपके mind में चल रहा होगा तो मुझे comment section में आप जारू से पुछेगा या फिर आप मेरे telegram group को भी join कर सकते हो तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही और यह वीडियो गर आपको पसंद आया होगा तो please remember channel को like share and subscribe करना ना भूलेगा तब तक के लिए जैं दोस लिए, जैं ना भूलेगा तोस्तों आ जापके में दोस्तों के जाहा होगा है